ये सर्फ नाम नहीं, ब्रैंड है, ब्रैंड ये देखो वई चलती फिरती रसुई, एक बाल्टी करेगी पूरे किचेन का काम और इसके अंदर के खुफिया राज जानकर तो आप भी हेरान रहे जाएंगे पुराने जमाने में जब ट्रेवलिंग के साधन नहीं हुआ करते थे, बैल गाड़ी और उंट गाड़ी इस तरह के साधन होते थे तो लोगों को महीनों लग जाते थे, दिनों लग जाते तो वो लोग कैसे खाना खाते थे और कैसे बनाते थे तो हम दिखाने जा रहे हैं तो अब ख़जाना खुलने के लिए जा रहा है दर्सक हैं वो त्यार हो जाएं देखने के लिए क्या क्या चीज देखने को मिलेगी सर इसमें अपन आठा गूंद लेंगे और सर यह आगए अपने तीन गिलास यह चीज क्या काम आ सकती है सर आप बताईगे जरा हमारी समझ से परेह आप पी बतादी जीए तरिये संडाशी बोलते हैं हमारी बासा में यह सर ये क्या जैसे जैसे पार्ट आते जाएंगे यह स्पून आ गई यह आपकी सर्वी सब्स आ गई यह तीन बिलकुल और अभी सर देखेंगे की ठाली कितनी आ तो सर लीजे एक ठाली दो रए veggie यह तीन थाली और यह चार ठाली आग कि अधाय इसके अंदर भालति असके लिए उसके अंदर 16 कतोरी इन फिक और थे स análट की वियुक्ष एंब आप यह देखिए कि असे त्यार होता है हां यह मैंने एक पीस उठाया है हां यह ऐसे मैं इसको फिट कर रहा हूं अब कुछ समझ में आ रहा है सर क्या हो यह सर बेलन बनेगा इसका बिल्कुल सर पीतल का बेलन आप पहली बार देख लें जा रहे हैं और इस पॉल्डिंग वही फॉल्डिंग मेलन पीतल का पुराने जमाने में रोटी में निज्ट्रू अभि आपको दिखाएंगे कि रोटी में जोए कैसे होता था किसर चुम्ते बिल्कुल चिम्टा और चिम्टे में भी देखिए सर सिस्टम है यह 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 आ पे आ गया तो अब जगह स्पेस जादा लेगा इसलिए इसमें एक पती डाली वी है इसको इंदर किसका देंगे तो यह स्पेस नहीं लेगा अपने इस बिल्कुल स्पेस नहीं लेगा तो देगे सर यह चोटी-चोटी चीज़ें फिर यह अपनी पराता आगई प्रॉपर आटा गोनने के लिए यह अपना चकला आगया सर चकला बेलन भी पीतल का कि पुराने जमाने में सर इंजॉय के बहुत ज्यादा सादन नहीं हुआ करते थे कैसी आवाज सुनाई दे रही है बड़ी ही मदूर और शांदर आवाज है सर तो सर यह होता था पुराने जमाने का इंजॉय मतलब हर काम है अगर खाना बनाना तो इसको इंजॉय करना अपने को चोटी फैलेठों रहे क्वाटर प्लीट अच्या राइस प्लेट च्या बाध यह लिए सार नहीं नहीं कर आ पको आप सर फिर सब्जी बनाने के लिए दूद भी गरम करना पड़ेगा अपने को यह दूसरा टोपिया आ गया दूसरी भी निकल गई और यह तीसरा टोपिया आ यह सर आपका चोथा टोपिया जो आज हम मैटल यूज कर रहे हैं प्लास्टिक यूज करें इस्टील यूज करें वह हमारे स्वास्थे के लिए हानिकारक है और जो पुराने मैटल होते थे उसी में से एक यह मैटल है ब्रास जिसका यह ट्रेवलिंग किट बनी हुए यह किस तरह से पत्थर को चुन के चूला तयार कर लिया जाता था खाना बना के जंगल में और उस खाने का अनंद उठाया जाता था आज से कई सो साल पूरानी केंपेनिंग कुछ इस प्रकार से हुआ करती थी जो एक ही बाल्टी में इतने बरतन समा जाते थे सर टोटल कितने होगे इसके अंदर सर इसमें 58 बरतन हैं आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से एक बाल्टी के अंदर पूरा खाना रेडी हो जाएगा उस वक्तों सर कुछ खुराक डाइट ज्यादा होती थी जी क्योंकि लोग इतना वरकाउट करते थे लेकिन आज के इसाब से मेरे इसाब का कीचेन बहुत बहुत धन्यवाद से थेंक्यू सर